पार्लमेंटलों प्रधानी माटलर तुनारी पड़ा लाइव चुदा सर पिकर मोजए सर तक्टिया लाना बिल्कुल गलत है सर तो उनको नेम करती ही सर हमरा आगरा है अपसे सर मैं आने नेता मैं आपसे आगरा कर रहा हूं आपके सदश्यों को समझा लिए तक्तियां लेकर सदन में निया आए आपने कहा था कि हम भाईशकार करेंगे तो आप अपनी बात पर काहिम रहें पिछले तीन दिन से कर रहा था सब हम लोग का डिमेंड है जेपीसी को करने के लिए जेपीसी डालने के लिए और जेपीसी डालने के लिए और जेपीसी नए डाल रहे था सब अभी हम लोग जो ना प्रादान मंत्री जी का सामने भी हम लोग को जो ये मुद्दा को रखना चाहता है ता आपका सामने भी रखा है और हाउस का सामने भी रखा है अभी हम लोग जोने सर इस बात से जोना हम लोग वाक आउट कर रहे हैं ओके अधिया आप ओके ओके माने प्रदामंती जी आदरी अद्दिक जी सबसे पहले मैराष्ट पती जी के अभी भाशन कर धन्यवाद करता हूँ और यह मेरा सौभाग रहा है कि मुझे पहले भी कई बार राष्पती जी के अभी भाशन पर धन्यवाद करने का आउसर मिला है लेकिन इस बार मैं धन्यवाद के साथ साथ राष्पती महधायाजी का अभी नंदन भी करना चाहता हूँ अपने विजनरी भाशन में राष्ट पती जी ने हम सब को और करोडो देशवासियों को मारदर्शन किया है गणतंत्र के मुख्या के रुप में उनकी उपस्तिती आईतिहासिक भी है और देश की कोटी कोटी बेहन बेटियों के लिए बहुत बड़ा प्रेणा का अवसर भी आदर्णे रास्पती महदाया ने आदिवासि समाज का गवरों तो बढ़ाया ही है लेकिन आज आज हादी के इतने सालों के बाद आदिवासि समाज में जो गवरों की अनुभूती हो रही है उनका जो आत्म विस्वाद बड़ा है और इसके लिए ये सदन भी और देश भी उलका आभारी हुए रास्पती जी के भाषण में संकल्प से सिद्धी तक की आफ्रा का बहुत बड़ियां तरीके से एक खाका खिचा गया एक प्रकार से देश को एकाउंट भी दिया गया इंस्पिरेशन भी दिया गया अधरिय दिख जी यहाँ पर सभी मानियों सदस्यों ने इस चर्चा में हिस्सा लिया हर किसी ने अपने अपने आँकड़े दिये अपने अपने तर्क दिये और अपने रूची प्रवरुती प्रकृती के अनुसार सबने अपनी बाते रखी और जब इन बातों को गौर से सुनते है उसे समझने का जब प्रयास करते है तो ये भी द्यान में आता है कि किसकी कितनी च्छमता है किसकी कितनी योग्यता है किसकी कितनी समझ है और किसका क्या इरादा है ये सारी बाते प्रकड होती ही है और देश बली भाती तरीके से उसका मुल्यांकन भी करता है मैं चर्चा में सामिल सभी मान्य सदस्यों का रदय से आभार व्यक्त करता हूँ लेकिन मैं देख रहा था कल कुछ लोगों के भाशन के बाद पूरा इकोसिस्टिम समर तक उचल रहे थे और खुश हो कर के कहने लगे ये वी नहीं है मैं अंतीम बाद हो गहा हूँ आप सीट में बेटे के नहीं बोले आप वरिश्ट दश हैं और कोई शब्दों को नहीं कलद और कुछ लोग तो खुश हो करके कह रहे थे ये हुईने बाद बड़ा शाद नेनी पे अच्छे आई होगे शाद आज उट भी नहीं पाए होगे और ऐसे लोगों के लिए कहा गया है बाद अच्छे अच्छे कहा गया है ये कह कह कर के हम ये कह कह कर हम दिल को बहला रहे हैं वो अब वो अब चल चुके हैं वो अब चल चुके हैं वो अब आ रहे हैं माने देख जी जब राश्ट पती जी का भाशन हो रहा था कुछ लोग कन्नी भी काट गए और एक बड़े नेता महा महीं राश्ट पती जी का अपमान भी कर चुके हैं जनजातिये समुदाय के प्रती प्लीश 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 आपको प्रती भी दिखाएं जी हैं प्लीश और हमारे जनजातिये समाज के पती उनकी सोच क्या है देखिए सदन सदन के तरीके दे चलेगा आप लोग बोले थे सबने सुना था कोई डिस्टर्मेंट दी हैं नो गलत लेकिन जब इस प्रकार की बाते टीवी के सामें कही गई तो भीतर पड़ा हुआ जो नफरत का भाव था जो सच वो बहार आके ही रह गया ये खुशी है ठीक है बाद में चीठी लिख करके बचने की कोशिस तो की गई है माने अद्रग जी जब राश्पती जी के भाशन पर चर्चा मैं सुन रहा था तो मुझे लगा कि बहुत सी बातों को मौण रहकर कर की स्विकार किया गया कैने एक प्रगार चे सब के भाशन में देख सुनता उसा तब लगा कि राश्पती जी के भाशन के प्रतिक किसी को इतराज नहीं है किसी ने उसनी आलोचना नहीं की भाशन की हर बात अब देखे क्या कहा है राश्पती जी ने मैं उनी के शब्द कोड करता हूँ राश्पती जी ने अपने भाशन में कहा था जो भारत कभी अपनी अधिकाँ समस्याओं के समाधान के लिए दूसरों पर निर्भर था वही आज दुनिया की समस्याओं के समाधान का माध्यम बन रहा है राश्पती जी ने ये भी कहा था जिन मुल सुविधाओं के लिए देश की एक बड़ी आबादी ने दसकों तक इंतजार किया बे इन वर्षों में उसे मिली है बड़े बड़े गोटालों सरकारी योजनाओं में प्रस्चाचार की जिन समस्याओं से देश मुक्ती चाहता था वो मुक्ती अब देश को मिल रही है पालिसी पालिसी की चर्चा से बहार आकर आज देश और देश की पहचान तेज विकास और दुर ग्रामी द्रस्टी से लिए गए फैंसलों के लिए हो रही है यह परेगराप जो मैं पढ़ रहा हूं वो राश्पती जी के भाषन के परेगराप को मैं कोट कर रहा हूं और मुझे आश्ण का थी कि ऐसे ऐसी बातों पर यहां जुरूर इत्राज करने वाए तो कुछ लोग निकलेंगे वो विरोध करेंगे गया ऐसा कैसे बोल सकते ना तुछ लेकिन मुझे खुशी है किसी ने विरोध नहीं किया सबने स्विकार किया सबने स्विकार किया और मानिय अद्धिजी मैं 140 करोर देश वासियों का अभारी हूं कि सब के प्रयास के परणाम आज इन सारी बातों को पूरे सदन में स्विक्रूती मिली है इससे बड़ा गवरव का विशे क्या हो आदने द्धिजी सदन में हसी मजाग टिकाटी पणी नौक जोग ये तो होता रहता है लेकिन ये नहीं भूलना चाहिए कि आज राष्ट के रूप में गवरव पूर्ण आउसर हमारे सामने खड़े गवरव के ख्षन हम जी रहे राष्ट्पती जी के पूरे भाष्ण में जो बाते हैं वो एक सो चालीस करोर देशवासियों के सलिब्रेशन का अउसर है देश ने सलिब्रेट किया है मालियद्र जी सो साल में आई हुई ये भैंकर बिमारी महामारी दूसरी तरब युद्र की स्थिती बटा हुआ विश्व इस स्थिती में भी इस संकट के माहोल में भी देश को जिस प्रकार से समाला गया है देश जिस प्रकार से समला है इससे पुरा देश आत्मविश्वास से भर रहा है गवरों से भर रहा है अधरिने अधिक जी चुनोतियों के बिना जीवन नहीं होता है चुनोतियों तहाती लेकिन चुनोतियों से ज़्यादा सामर्थवान है एक सो चालीस करोर देशवाच्चों का जज़बा एक सो चालीस करोर देशवाच्चों का सामर्थ है चुनोतियों से भी ज़्यादा बजबूत है बड़ा है और सामर्थ से भरा हुआ है इतनी बड़ी भंकर महामारी बटा हुआ विश्व युद्ध के करहो रहे विनाश अनेक वो देशों में अस्तिर्ता का माहोल है कई देशों में भीशन महंगाई है बेरोजगारी खाने पिने का संकट और हमारे अडोस परोस में भी जिस प्रकार से हालत बने हुई है ऐसी स्थिति में मान्य दग्जी कौन हिंदुस्तानी इस बात पर गर्व नहीं करेगा कि ऐसे समय में भी देश दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थे गवस्ता बताए आज पूरे विश्व में भारत को लेकर के पोजिटिविटी है एक आशा है भरोसा है और मान्य दग्जी ये भी खुशी की बात है कि आज भारत को विश्व के समरुद्ध देश ऐसे जी ट्वेंटी समों की अध्यक्ष्ता का आउसर भी बेदा ये देश के लिए ये देश के लिए गर्व की बात है एक सो चालीस करोर देश वाच्यों के लिए गर्व की बात है लेकिन मुझे लगता है पहले मुझे नहीं लगता था लेकिन अभी लग रहा है शायद इससे भी कुछ लोगों को दुख हो रहा है एक सो चलीस करोर देशवास्यों में किसी को दुख नहीं हो सकता है वो आत्म निरिक्षन करें वो कौन लोग है जिसको इसका भी दूख हो रहा है मानिय अद्दक जी मानिय अद्दक जी आज दुनिया की हर विश्वस्निय संस्ता सारे एक्सपोर्ट्स जो वैश्वीक प्रबाहों को बहुत गहराई से अध्यन करते हैं जो भविश्व का अच्छे से अनुमान भी लगा सकते हैं उन सब को आज भारत के प्रती बहुत आशा है विश्वास है और बहुत एक मात्रा में उमंग भी है और आखिर ये सब क्यों हों ऐसे ही तो नहीं है आज पूरी दुनिया भारत की तरफ इस प्रकार से बड़ी आशा की नजरों से क्यों देख रही है इसके पीचे कारण है इसका उत्तर छिपा है भारत में आईस्तिता में भारत की बैश्वीक सांख में भारत के बढ़ते सामर्थ में और भारत में बन रही नई संभावनाओं में माने अधिक जी हमारी रोज मेरा की जिन्दगी में जो बाते हो रही है उसी को मैं अगर शब्द बद्द करूँ और कुछ बाते उदाहर से समझाने की कोशिश करूँ अब आप देखिये भारत में एक दो तीन दसक अस्थिरता के रहे हैं आज स्थिरता है पुलिटिकल स्टैबिलिटी है स्टेबल गवर्मेंट भी है और डिसीजी गवर्मेंट है और उसका भरोसा स्वाभाविक होता है एक निर्णायक सरकार एक पूर्ण बहुमत से चलने वाली सरकार वो राष्ट हीत में फैसले लेने का सामर्त रखनी है और ये वो सरकार है रिफार्म आउट अप कंपल्सन नहीं रिफार्म आउट अप कन्विक्शन हो रहे है और हम इस मार्क पर हटने वाले नहीं हैं चलते रहेंगे देश को समय की मांग के नुसर जो चाहिए वो देते रहेंगे मानिय देख जी एक और उदाहन के तरफ मैं जाना चाहूँगा इस कोरोना काल में इंडिया वैक्शिन तयार हुई भारत ने दुनिया का सबसे बड़ा वैक्शिनेशन अभियान चलाया और इतना ही नहीं अपने करोड़ो नागरिकों को मुप्त वैक्शिन के टीके लगाए इतना ही नहीं एक सो पचास से जादा देशों को इस संकट के समय हमने जहाँ जरुवत थी वहाँ दवाई पहुचाई जहाँ जरुवत थी वहाँ पैक्शिन पर आज विश्व के कई देश हैं जो भारत के विशेम हैं इस बात पर बड़े गवरव से विश्व के मंच पर धन्यवाद करते हैं भारत का गवरवगान करते हैं उसी प्रकार से तीसरे एक पहलू की तरफ ध्यान देता है इसी संकट काल में आज भारत का डिजिल इंफ्रस्ट्रक्टर जिस तेजी से डिजिल इंफ्रस्ट्रक्टर ने अपनी ताकत दिखाई है एक आधुरित्ता की तरफ बडलाव किया है पुरा विश्वेश का अध्यन कर रहा है मैं पिछले दुनों G20 समीट में बाली में था डिजिटल इंफ्रस्टरक्टर भावाई हो रही थी और भहत क्यूरियोसिटी थी कि देश कैसे कर रहा है कोरोना काल में दुनिया के बड़े बड़े देश समरुद्ध देश अपने नागिलकों को आर्थिक मदद पहुंचाना चाहते थे नोटे छाते थे बांटे थे लेकिन बांटे नहीं पाते थे यह देश है जो एक फिक्षन अब सेकन में लाखो करोड़ो रुपिये देश वाज़ियों के खाते में जमात पाते है हजानों करोड़ रुपे ट्रांस्फर हो जाते हैं एक समय था छोटी छोटी टेकनोलोजी के लिए देश तरस्ता था चे आज देश में बहुत बड़ा फर्क महसूस हो रहा है टेकनोलोजी के खेत्र में देश बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है कोविन दुनिया के लोग अपने वैक्सिनेशन का सर्डिपिकेट भी देनी पाते जी आज वैक्सिन लोग हमारे मुबाइल फोन पर मारा सर्डिपिकेट दूसरी सेकंड के अवेलेब रहा है मानियत देख जी भारत में नहीं संभावनाएं हैं दुनिया को ससक्त वैल्यू और सप्लाइज चेंड उसमें आज पूरी दुनिया ने कोरोना कालखन ने सप्लाइज चेंड के मुद्दे पर दुनिया को हिला के रख दिया है आज भारत उस कभी को पूर्णे की ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है कई यों कोई बात समझना बहुत देर लग जाएगे भारत आज इसी दिशा में एक मैनिफेक्टर ने हब के रुपे उफ़र रहा है और दुनिया भारत की समर्द्धी में अपनी समर्द्धी देख रही हो मानिय देख जी निराशा में डुबे हुए कुछ लोग इस देश की प्रगति को स्विकारी नहीं कर पा रहे है उन्हें भारत के लोगों की उपलब्धिया नहीं दिखती है अरे 140 करोर देश वाच्छियों के पुर्शारत और प्यास्कर का परणाव है जिसके करना दुनिया में डंका बजना शुरू हुआ है उन्हें भारत के लोगों के पुर्शारत और परिश्रम से प्राप्त और प्लब्धिया उनकों नजर नहीं आ रही है मानिय अद्दिक जी इछले नव वर्ष में भारत में नब्बे हजार स्टार्ट अप्स और आज स्टार्ट अप की दुनिया में हम दुनिया में तीसरे नंबर पर पहुंच चुका है एक बहुत बड़ा स्टार्ट अप इको स्ट्रीम आदेश के टायर टू ट्रेयर थ्री सिटीज में भी पहुंच चुका है हिंदुस्तान के हर कौने में पहुंचा है भारत के युवा सामर्थ की पहचान बनता जा रहा है मानिय दग जी इतने कम समयव है और कोरोना के विकट का ख़ण पहे है 108 युनिकॉन बने है और एक युनिकॉन का मतलब होता है उसकी वैल्यो छे साथ हजार करोड से ज़ादा होती है ये ये देश नवजवानों ने करके दिखा रहा है मानिय दग जी आज भारत दुनिया में मोबाइल मेनिफेक्ट्रिंग में दुनिया में दूसरा बड़ा देश बन गाए गरेलू मिमान यात्री डॉमस्टिक एड टाफिक में आज विश्व में हम तीसरे नंबर पर पहुँच चुके एनर्जी कंजुम्शन प्रगति के एक मांदन माना जाता है आज भारत एनर्जी कंजुम्शन में दुनिया में एक कंजुमर के रूप में तीसरे नंबर पर हम पहुँच चुके हैं रिन्योबल एनर्जी के कैपसिटी में हम दुनिया में चोथे नंबर पर पहुँच चुके हैं स्पॉर्ट्स कभी हमारी कोई पूछ नहीं होती थी कोई पूछता नहीं था आज पॉर्ट्स की दुनिया में हर स्थर पर भारत के खिलाड़ी अपना रुत्बा दिखा रहा है अपना सामत दिखा है एजुकेशन समय धर छेत्र में आज भारत आगे बढ़ रहा है पहली बार मान्य देजी गरवह होगा पहली बार हायर एजुकेशन में एन्रोल्मेंट वालों के संख्या चार करोड से जाड़ा होगा इतना ही नहीं बेटियों की भी भागेदारी बरावर होती जा रही है देश में एंजिरिंग हो, मेडिकल कॉलेज हो, प्रोफेशनल कॉलेजी हो उसकी संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है स्पोर्ट के अंदर भारत का पर्चम ऑलिम्पीक हो, कॉमन वेल्ट हो हर जगा पे हमारे बेटे, हमारी बेटियों ने शांदार प्रदर्शन किया है मानियत देगी किसी भी भारतियों ऐसी अनेक बाते में गिना सकता हूँ राश्पत्वीजी ने अपने भाशन में कही बाते कही है देश में हर स्तर पर हर खेत्र में हर सोच में आशा ही आशा नजर आ रहे एक विश्वास से भना हुआ देश है सपने और संकल्प लेकर के चलने वाला देश है लेकिन यहां कुछ लोग ऐसे निराशा में ढूबे हैं काका हाथरसी ने काका हाथरसी ने कहा था आगा पीशा देखकर, आगा पीशा देखकर, क्यों होते गमगीन, जैसी जिसकी भावना, वैसा दिखे सिन. आगा देखकर जी, आखिर ये निराशा भी ऐसे नहीं आई है, इसके पीशे कारण है, एक तो जन्ता का हुकम, बार बार हुकम, लेकिन साथ साथ, इस निराशा के पीशे, जो अंतर मन में पड़ी हुई चीज़ है, जो चैन से सोने नहीं देती है, और क्या है, पिछले दस साल में, 2014 के पहले, 2004 से 2014, भारत की अर्थवबस्ता खस्ता हाल हो गई, निराशा नहीं होगी, तो क्या होगा, दस साल में, महेंगाई डबल डिजीट रही, महेंगाई डबल डिजीट रही, और इसलिए, कुछ अगर अच्छा होता है, तो निराशा और उफर गर के आती है, और जिनोंने, बेरोजगारी दूर करने के वादे किये थे, जिन्होंने बेरोजगारी दूर करने के वादे किये थे माने अजगी एक बार जंगल में दो नवजवान शिकार कर निगली गए और वो गाड़ी में अपनी बंदू-बंदू नीचे उतार करके थोड़ा टहले रगे उन्होंने सोचा कि थोड़ा अभी आगे चलना है तो थोड़ा ज़रा हाथ पर ठिक कर ले लेकिन गए थे तो बाग का सिकार करने के लिए और उन्हों देखा आगे जाएंगे तो बाग मिलेगा लेकिन हुआ ये कि महीं पर बाग दिखाई दिया अभी नीचे उतरे थे अपनी गाड़ी में बंदू-बंदू बहीं पड़ी थी बाग दिखाई पकरे क्या तुने लाइसन दिखाया ये मेरे पाद बंदू का लाइसन्स है इनों ने भी बेरोजगारी दूर करने के नाम पर एक कानून दिखाया है वह कानून बना दिया है अर्दे को कानून बना दिया है ये इनके तरीके हैं पल्ला जार दिया चार से चोदा आजादी के तियाद मैं सबसे गोटालों का दसक रहा है सबसे गोटालों वही दस साल यूपी एके वो दस साल कश्मीर जे कन्या कुमारी भारत के हर कोने में आतंगवादी हमलों का सिलसिरा चलता रहा हर नागरी का सुरुचित था चारों तरफ यहीं सुचना रहती थी कि कोई अंजानी चीज़ को हाथ मन लगाना अंजानी चीज़ से दूर रहना वही खबरे रहती थी दस साल में जम्मु कश्मीर से लेकर नौर्ट इस तक हिंसा ही हिंसा देश का सिकार हो गया था उद्दस साल में उद्दस साल में भारत की आवाच ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर इतनी कमजोर थी कि दुनिया सुनने तक तैयार नहीं पादनियत जी इनकी निराशा का कारण ये भी है आज जब देश की एक शमता का परिशे हो रहा है एक सो चालीस करोर देश वार्चों का सामर्थ खिल रहा है खुल करके सामर्य आ रहा है लेकिन देश का सामर्थ तो पहले भी था लेकिन 4 से 14 तक इन्होंने वो अवसर गमा दिया और UPA की पहचान UPA की पहचान बन गई हर मोके को मुसीबत में पलड़ दिया हर मोके को मुसीबत में पलड़ दिया जब टेक्नोलोजी इन्फरमेशन और टेक्नोलोजी इन्फरमेशन का यूप बड़ी तेजी से वड़ रहा था उसी समय ये टूजी में फसे रहे मोका मुसीबत में सिविल नुकलियर डील हुआ जब सिविल नुकलियर डील की चर्चा थी तब ये कैश पॉर वाट में फसे रहे ये खेल चले आदनिया अद्दिक जी दोहजार दस में कॉमन वेल गेम्स हुए भारत को दुनिया के सामने भारत की युवा सामर्थ को प्रस्तुत करना एक बहुत बड़ा उसर था लेकिन फिर मोका मुसीबत में और CWG गोटाले में पुरा देश दुनिया में बधनाम हो आदनिय अद्दिक जी आदनिय अद्दिक जी शदी के दूसरे दसक में सदी के दूसरे दसक में तूसरे चाहिए प्रस्तुत के दूसरे पेभाण से एक दूसरे दसक में हुआ ख़ाएं पर्मप्राहों के अनुरूप नहीं है आप बिना तत्यों के बोलते हैं और फिर सुनते नहीं हैं प्लीज बेढ़े हैं नो बेढ़े हैं बेढ़े हैं नो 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 अधरी अध्यक जी उर्या कहा किसी भी देश के विकांस में अपना एक महत्मय होता और जब दुनिया में भारत की उर्या शक्ति के उभार की दिशा में चर्चा की जरुत थी इस सदी के दूसरे दसक में हिंदुस्तान की चर्चा ब्लेक आउट के नाते हुई पुरे विश्व में ब्लेक आउट के वो दिन चर्चा के केंदर में आ गए कोई लोग उटाला चर्चा में आ गया आदनियर अद्धक जी देश पर इतने आतंग की हमले हुए 2008 के हमलों को कोई घूल नहीं सकता है लेकिन आतंगवात पर सीना तान कर आँख में आँख मिला करके हमले करने का सामर्थ नहीं था उसे चुनोती को चुनोती देने की ताकत नहीं थी और उसके खारण आतंगवादियों के हौसले बलंद होते गए और पुरा देश दस साल तक खुन बहता रहा मेरे देश के निर्दोट लोगों का वो दिन गए थी आदलियत द्धक जी जब L.O.C. L.A.C. भारत के सामर्थे की ताकत का अफसर रहता था उस समय डिफेंस दिल को लेकर के हेलिकॉप्टर गोटा ले और सब्ता को कंट्रोल करने वाले लोगों के दाम उसमें चिलनित हो गए है आदेने अद्धक जी जब देश के लिए जरूरत थी अन्यराशा के मुल में चीजे पड़ी हुई है सब उभर करके आ रहा है आदेने देजिस बात को हिंदुस्तान हर पल याद रखेगा कि 2014 के पहले का जो दसक था दे लास्ट डेकेड की रुप में जाना जाएगा और इस बात को इंकार नहीं कर सकते कि 2030 का जो दसक है ये इंडियास डेकेड है पूरे बिश्व के लिए आदनिय अत्रजी थैंक्यों सची जी अधनिय अत्रजी पड़वारा हो क्या अधनिय अत्रजी पड़वारा हो अधनिय अत्रजी लोग तंत्र में आलोचना का बहुत महत्म मैं मानता हूँ और मैं हमेशा मानता हूँ कि भारत जो कि मदरब डेमोकरसी है सद्यों से हमारी हाँ लोग तंत्र हमारी रगों में पनपा हुआ है और इसलिए मैं हमेशा मानता हूँ क्या लोचना एक प्रकार से लोग तंत्र की मजबूती के लिए लोग तंत्र के संवर्धन के लिए लोग तंत्र के स्पिरिट के लिए क्या लोचना एक शुद्धी यगनभ है उस रूप में हमा लोचना को देखने बादे लेकिन गुरुभाग्य से बहुत दिनों से मैं इंतजार कर रहा हूँ कोई तो महनत करके आएगा कोई तो अनालिजिस करके कोई आलोचना करेगा ताकि देश को कुछ लाब हो लेकिन नौ साल आलोचना ने आरोपों में घवा दिये जिदों ने सिवाए आरोप गाली गलोच कुछ भी बोल दो इसके सिवाए कुछ नहीं किया गलर पावों और हाल ये चुनाव हार जाओ EVM खराब देदो गाली चुनाव हार जाओ चुनाव आयोग को गाली देदो क्या करीका है अगर कौर्ट में फैसला पक्षमें नहीं आया तो सुप्रिम कौर्ट को गाली देदो उसकी आलोच ना कर दे अगर ब्रस्टाचार की जाज हो रही है अगर ब्रस्टाचार की जाज हो रही है मांडे अगर ब्रस्टाचार की जाज हो रही है तो जाज एजेंटियों को गाली दो अगर सेना पराक्रम करे सेना अपना शौर ये दिखाए और वो नेरेटिव देश के जन जन के अंदर एक नया विश्वास पादा करे तो सेना की अलोच ना करो सेना को गाली दो सेना परारोब करो कभी आर्थिक देश की प्रगती की खबरें आए आर्थिक प्रगती की चर्चा हो विश्व के सारे संसान बारत के आर्थिक गवरवगान करे तो यहां से निकलो RBI को गाले दो बारत के आर्थिक सुस्तानों को गाली दो आदे ने अद्रिक जीए हमने नौ साल देखा है माननी है एक प्रियू क्रिटिस्दम की जगा माननी है आप सदन के नेता है आप आने सदर्शों को समझा दे हैं ये संसदिय परंप्रा के अनुरूप नहीं है कि बेटे बेटे बोलें नो गलत नो आपने भी बोला है गलत तरीका है ये नो बैट याई ये गलत तरीका है जब सदर्शों के नेता बोल रहे हैं तो आपको मर्यादा से सुनना जीए प्लीज बेटे बेटे बाने प्रदावंती जी पिखले नौ साल हमने देखा है कुछ लोगों की बैंकरप्सी को देखा है कि कंस्ट्रक्टिव क्रिटिजम की जगा कंपल्सिव क्रिटिक्स ने वे ली है और ये कंपल्सिव क्रिटिक्स इसी में डूबे हुए हैं खोए हुए हैं मानियत देख जी सदन में ब्रस्टाचार की जाँच करने वाली एजन्टियों के बारे में बहुत कुछ कहा गया और मैंने देखा कि बहुत सारे विपक्ष के लोग इस विशे में सूर में सूर मिला रहे थे मिले मेरा तेरा सूर अधिर अधिर जी मुझे लगता था देश की जन्ता देश के चुनाओ के नतीजे ऐसे लोगों को जुरूर एक मंच पर लाएंगे लेकिन वो तो हुआ नहीं लेकिन इन लोगों ने इडी का धन्यवाद करना चाहिए कि इडी के कारण ये लोग एक मंच पर आएंगे इडी ने इडी ने इडी ने इक लोगों को एक मंच पर लादिया है और इसलिए जो काम देश के मद्दाता रही कर पाए आदनिय अद्दक जी मैं कई बार थून रहा हूँ माने अद्दक जी मैं कई बार सुन रहा हूँ यहां कुछ लोगों को हावर्ड स्टुडी का बड़ा क्रेज है हार्वर्ड स्टुडी हार्वर्ड स्टुडी हैं बड़ा क्रेज है कोरोना काल में ऐसा ही कहा गया था और कॉंग्रेज ने कहा था कि भारत की बरबादी पर हार्वर्ड में क्रेश्टुडी होगी हाँ थै कहा था और कल फीर सदन में हार्वर्ड उनिवर्शी की में स्टुडी की बात कल फीर हुई लेकिन मानिय अद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् Study है, The Rise and Decline of India's Congress Party, यह study हो चुका है, आज मुझे भी स्वास है देखिए, मुझे भी स्वास है, बविश्म है, कॉंग्रेस की बरबादी पर चिर्व हारवर नहीं, बड़े बड़े विश्म विद्यालव में अध्यन होना ही होना है, और दुमाने वाले लोगों पर भी होने वाला है, आदेनी अध्यक जी, मैं ऐसे लोगों के लिए, आदेनी अध्यक जी, इस प्रकार के लोगों के लिए, दुश्यन कुमार ने बहुत बड़िया बात देखिए, और दुश्यन कुमार ने जो कहां है, बहुत फिट बैरता है, अलना ने कहां है, तुमारे पाउं के नीचे, तुमारे पाउं के नीचे, कोई जमिन नहीं, कमाल ये है, कमाल ये है, कि फिर भी तुम्हें यकीन नहीं, आदेनी अद्धिक जी, आदेनी अद्धिक जी, ये लोग बिना सरपैर की बाते करने, कि आदी होने के कारण, उनको ये भी आद नहीं रहता है, कि वो खुद का किताना कॉंट्राडिक्शन कहते हैं, कभी एक बात, कभी दूसरी बात, कभी एक तरफ, कभी दूसरी तरफ, हो सकता है, वो आत्मे चिंतन करके, खुद के अंदर जो विरोधाबास है, उसको भी तो ठिक करेंगे, अब 2014 के से, 2014 से, ये लगातार कोश रहे हैं, भारत कमजोर हो रहा है, भारत की कोई सुनने को त्यार नहीं है, भारत की दुनिया में कोई वजूद नहीं रहा, नहीं जाने क्या क्या कहा, अब क्या कह रहे हैं, अब कह रहे हैं, कि भारत इतना मजबूस हो गया है, कि दूसरे देशों को दबका कर फैसले करवा रहा है अरे पहले ये तो तो है करो भाई कि भारत कम जोर हुआ है कि मैं को तो हुआ है मान यादिक जी माने अदिक जी कोई भी जीवन्त संगर्ण होता है अगर जीवन्त व्यवस्टा होती है जो जमीन से जुड़ी हुई व्यवस्टा होती है वे जनता जनादन में क्या चलता है लोगों के अदर उसका चिंतन करता है उसे कुछ सीखने की कोशिश करता है और अपनी राह भी समय रहते हुए बदलता रहता लेकिन जो अहंकार में डुबे होते है जो बस सब कुछ हमी को ग्यान है सब हमारा ये सही सही है ऐसी जो सोच में जीते हैं उनको लगता है कि मोदी को गाली दे करके ही हमारा रास्ता निकलेगा मोदी पर जूटे अनाप सनाप कीचर उचाल करके ही रास्ता निकलेगा अब बाइस साल भी दिए वो गलत फैंबी पाल घर के बैटे हुए है आदनी अद्दक जी मोदी पे भरोसा अकबार की सुर्खियों से पादा नहीं हुआ है मोदी पे ये भरोसा टीवी पर चमकते चहरों से नहीं हुआ है जीवन खपादिया है पल पल खपादिया है देश के लोगों के लिए खपादिया है देश के उजबल भविश के लिए खपादिया है आधनी अत्यकी जो देश वाचियों का मोदी पर बरोसा है ये इनकी समझ के दाइरे से बाहर है और समझ के दाइरे से भी काभी उपर है क्या ये जूटे आरोप लगाने वालों पर मुक्त राशन प्राप्त करने वाले मेरे देश के 80 करोड देशवाजी क्या कभी उन पर बरोसा करेंगे ज़ा आदनियत जी वन नेशन वन राशनकार देखबर में कहीं पर भी गरीब से गरीब को भी अब राशन मिल जाता है वो आपकी जूटी बातों पर आपके गलत गलीच आरोपों पर कैसे वरोसा करेगा आदनियत जी जिस किसान के खाते में साल में तीन बार पी-एम किसान सम्मान निधी के 11 करोड किसानों के खाते में प्रैसा जमा होते है वो आपकी गलीच आपके जूटे आरोपों पर भिस्वात कैसा करेगा आदनियत देखिए जो कल फुटपात पर जिन्दगी जीने के लिए मजबूर था जो जुग्य जोपनी में जिन्दगी बसर करता था ऐसे तीन करोड से जानदा लोगों को पके घर मिले है उनको उनको तुम्हारी ये गालियां ये तुम्हारे जूटी बाते क्यों वो पर रुसा करेगा जिन्दगी आदनिय अद्ग जी नव करोड लोगों को मुप्त गैस का कनेक्शन मिला है वो आपके जूट को कैसे शुकार करेगा आदनिय अद्ग जी आज़ादी के 75 साल मिद गए आठ करोड परिवारों का आज नल से जल मिला है वो माताएं तुम्हारे जूट को कैसे शुकार करेगी तुम्हारी गल्दियों को गालियों को कैसे शुकार करेगी आईश्मान भारती होजना से दो करोड परिवारों को मदद पहुंची है चिंद्गी बच गई है उनकी मुसिबत के समाए मोधी काम आया है तुम्हारी गालियों को वो कैसे शुकार करेगी पारदनिय अद्ग जी आपकी गालियां आपके आरोपों को इन कोटी कोटी पारदनिय अद्ग जी आपकी गालियों को आपके आरोपों को इन कोटी कोटी भारतियों से हो करके गुजरना पड़ेगा जिनको दसकों तक मुसीबते में जिन्दगी जीने के लिए तुमने बद्बूर दिया आदेनियत देखिए कुछ लोग अपने लिए अपने परिवार के लिए बहुत कुछ तबाह करने पर लगे हुए है अपने लिए अपने परिवार के लिए जी रहे है मोधी तो 25 करोर देशवाचियों के परिवार का सदक से आदेनियत देजी एक सो चलीस करोर देशवाचियों के असिर्वाच ये मेरा सबसे बड़ा सुरुच्शा कबच है और गालियों के सस्त्र से चूट के सस्त्रास्त्रों से इस सुरुच्शा कबच को कभी तुम बेद नहीं सकते हो वो विश्वास का सुरुच्शा कबच है और इन सस्त्रों से तम कभी बेद नहीं सकते हो आदेन ये दिग्जी आने सदर प्लीज ने ने ये तरीका उचितनी है आपका कोई तरीका उचितनी है नो इस तरीके से सदर नी चलेगा मैं आपको टाज़ता हूं नो तरीका गलादा बेट बेट ये क्या सदन है संसद है बेट कर टिप्टी करते है सदन के नेता बोलते हैं जब कुछ शांत रागा करो मर्यादा रखा करो चीजों की आदनियत दिग जी हमारी सरकार कुछ बातों के लिए प्रतिबद्ध है समाज के वन्चित वर्को वरियता उस संकल्प को लेकर के हम जी रहें उस संकल्प को लेकर के जल दसकों तक दलीत पिछडे आदिवासी जिस हालत मुन को छोड़ दिया गया था वो सुधार नहीं आया जो समिधान निर्वाताओं ने सोचा था जो समिधान निर्वाताओं निर्विश्च किया था 2014 के बात गरीब कल्याण योजनाओं का सरवादी कलब मेरे इनी परिवारों को मिला है जलीट पिछडों आदिवासी की बस्तियों में पहली बार मानियते की पहली बार बिजली पहुँची है मीलों तक पानी के लिए जाना पड़ता था पहली बार नल से जल पहुँच रहा है इन परिवारों में पहुँच रहा है मानियत दिख जी अनेक परिवार कोटी कोटी परिवार पहली बार पक्के घर में आज जा पाए है वहां रह पाए है आदर्य अद्धिक जी जो बस्तियां आपने छोड़ दी थी आपके लिए चुनाव के समय जिसकी याद आती थी आज सडक हो बिजली हो पानी हो इतना ही नहीं फोर जी कनेक्टिवीटी भी वहां पहुंच रही आदर्य अद्धिक जिस पुरा देश गवरव कर रहा है आज एक आदिवासी राजपती के रूप में जब देखते हैं पुरा देश गवरव गान कर रहा है आदेश में आदी जाती समू के नरनारी जिन्होंने मात्र भूमी के लिए जीवन तरपन कर दिये आज आती के जंका ने तुत्व किया उनका पुर्णे समां आज हो रहा है और हमारे आदिवासों के गवरव दूस्त मना जा रहा है और हमें गर्व है किसी महान हमारे आदिवासी परंपरा के प्रतिंदी के रूपे एक महिला देश का नेत्रुत्व कर रही है जात्पती के रूप में काम कर देश हमने उनका हक दिया है आदिवासी जी जी आदिवासी जी हम पहली बार देख रहे हैं एक बाद ये भी सही है हम सब का समान रूप हो है सिर्फ मेरा ही ऐसा है ऐसा ने आपका भी है हम सब जानते हैं कि जब माश सकत होती है तो पूरा परिवार सकत होता है जब माश सकत होती है तो परिवार सकत होता है परिवार सकत होता है तो समाच सकत होता है और तबी जाकर के देश सकत होता है और मुझे संतोश है कि मानता हैं पहनों बेटियों को सबसे ज़्यादा सेवा करने का सोभाग हमारी सरकार को मिला हर छोटी मुसिबत को दूर करने का प्रामानिक पुर्वक प्रयास किया है बड़ी सम्वेजन सिल्टा के साथ उस पर हमने ध्यान केंद्रित किया है आदनियद्ध जी कभी-कभी मजाक उड़ाय जा रहा है ऐसा कैसा पुदानमत्री है लोग लोग के लिए पर से टॉइलेट की बाते करता है बड़ी मजाक उड़ाएगी आदनियद्ध जी ये टॉइलेट ये इज्जदगार इन मेरी माताओं बेहनों की च्छमता उनकी सुविदा उनका सुरक्षा का सम्मान करने वनी है इतना ही नहीं मानियद्ध जी जब मैं सेनेटरी प्रेट की बात करता हूँ तो लोगों को लगता है अरे पधान मंत्री ऐसे बीज़े मैं क्यों जाते है मानियद्ध जी सेनेटरी प्रेट के अभाव में गरीब बेहन बेटियों के अपमान सहती थी बिमारियों का शिकार हो जाती थी माताओ बहनों को दूवे में दिनके कई गंटे बिताने पड़ते थे उनका जीवन धूमे फ़सा रहता था उसे मुक्त दिलाने का काम उन गरीब माताओ बेहनों को करने का सौपा थे हमें भी रहते है जिन्देगी खप जाती थी आदा समय पानी के लिए आदा समय केरोसिन की लाइन के इंदर खपे रहते थे आज उसे मुक्त देने का संतोश उन माताओ बेहनों को मुक्त देने का संतोश मानियत देगी जो पहले चलता था अगर वैसा ही हम चलने देते शायद कोई हमें सवाल भी नहीं पूछता कि मुदी जी ये क्यों नहीं किया क्योंकि देश को आपने ऐसी स्थिटी में ला दिया था कि इससे बाहर लिकल ही नहीं सकता था वैसी निराशा में देश को जौक कर रखा हुआ था हमने उजवला योज़ना से दूए से मुक्ति दलाई जल जीवन से पानी दिया बहनों के शसकतिकन के लिए काम किया नव करोर बहनों को सेलफ हैल्प ग्रूप स्वैम सहायता समू से जोड़ना माइलिंग से ले करके डिफेंस तक आज माता हो बहनों को बेटियों को अवसर खोल दिये हैं ये खोलने का काम हमारी सरकार रिखिया है भादिय लख देजी इस बात को हम व्याद करें बोट बैंक की राजनीती ने देश के सामर्थों को कभी कभी बहुत बड़ा गहरा धक्का पहुचाया है और उसी का पर्णाब है कि देश में जो होना चाहिए जो समय पर होना चाहिए था उस पर काफी देर हो गई आप देखिए मद्दिंबर्ग लंबे समय तक मद्दिंबर्ग को पुरी तरह नकार दिया गया उसकी तरह देखा तक नहीं गया एक परकार देखिए वो मान के चला कि हमारा कोई नहीं अपने बल्बुते पर जो हो सकता है करते चलो वो अपनी पूरी शक्ती बेचारा खपा देता था लेकिन हमारी सरकार इंडिये सरकार ने मद्दिंबर्ग की इमानदारी को पहचाना है उन्हें सुरक्षा पुर्दान की है और आज हमारा परिश्रमी मद्दिंबर्ग देश को नहीं उचाई पर ले जा रहा है सरकार के भीपिन ने योजनाओं से मद्दिंबर्ग को कितना लाब हुआ है मानने दिख जी मैं उदान देता हूँ 2014 से पहले जीबी डेटा क्योंकि आज यूग बदल चुका है ऑनलाइन दुनिया चल रही है हर एक के हाट में मुबाइल पड़ा हुआ है कुछ लोगों के जेब फटे हुए हो तो भी मुबाइल तो होता ही है अधनिया दिख जी 2014 के पहले जीबी डेटा की किमत 250 रुपिया थे आज आज सिरब 10 रुपिया आज सिरब 10 रुपिया अधनिया दिख जी एवरेज हमारे देश में एक नागरिक एवरेज 20 जीबी का उपयोग करता है अगर उस हिसाब को मैं लगाऊं तो एवरेज एक व्यक्ति का 5000 रुपिया बचता है आधनिया दिख जी जनवशदी श्टोर आज पूरे देश में आकरसन का कारण बने है क्योंकि मद्द्वर का परिवार उसको अगर परिवार में सीनियर सेटीजन है डाइबिटीज जी बिमारी है तो हजार दो हजार दाइजार तिनिजार की दवाई हर मेना लेनी पड़ती है जनवशदी केंद्र में जो दवाई बाजार में 100 रुपिय में मिलती है जनवशदी में 10 रुपिय बिच रुपिय में मिलती है आज बीस हजार करोड रुपिया मद्लिम्बर का जनवसदी के कारण बचा है मानिय देगी हर मद्लिम्बर की परिवार की एक सपना रिता खुद का गर बने और अर्बन इलाखे में होम लोन के लिए बड़ी विवस्ता करने का काम हमने किया और रेरा का कानून मनाने के कारण जो कभी इस प्रकार के तत्वा मद्लिम्बर की महनत की कमाई को सालों तक डुबो कर रख देते थे उसमें से मुक्ति दिला करके उसको एक नया विस्वाद देने का काम हमने किया और उसके कारण खुद का घर मनाने के उसकी सहुलियत बढ़ गई है आदनियत दक जी हर मद्धिमबर के परिवार को अपने बच्चों के भविश के लिए उसके उत्चे सिख्षा के लिए उसके मन में रहता है मन्सुबा रहता है वो चाहता है आज जितनी मात्रा में मेरिकल कॉलेजीज हो एंजिनिंग कॉलेजीज हो प्रपरशनल्स कॉलेजीज की संख्या बढ़ाई गई है सीटे बढ़ाई गई है उसने मद्धमबर के एस्पिरेशन को बहुत उत्तम तरीके से एटिस किया है उसको बिश्वास होने लगा है क्योंके बच्चों का उजवल भविष निर्धारित है आजनी अजिक जी देश को आगे बढ़ाना है तो भारत को आदू नेक्ता की तरफ गई बिना कोई चारा नहीं और समय की मांग है कि अब समय नहीं गवा सकते और इसलिए हमने इंफ्रास्रक्टर की तरफ बहुत बड़ा ध्यान दिया है और ये भी माने स्विकार रगा भारत की एक जमाने में पहचान थी गुलामी के कालखन के पहले गुलामी के कालखन के पहले ये देश आर्किटेक्टर के लिए infrastructure के लिए दुनिया में उसकी कांकती पैचान थी गुलामी के कालखन में सारा नस्टो गया देश आजाद होने के बाद वो दिन दुबारा में आएगा ऐसी आचा थी लेकिन वो भी समय बीद गया जो होना चाहिए था जिस गति से होना चाहिए जिस केल से होना चाहिए था वो हम नहीं कर पाए आज आज उसमें बहुत बड़ा बड़लाव इस दसक में देखा जा रहा है सडक हो समुद्री मार हो ब्यापार हो बोटल वेज हो हर खेत्र में आज इंफ्रात्रकर का काय कल्प देख रहा है हाइवेज पर हाइवेज पर रिकॉर्ड निवेश हो रहा है मानियत देख जी दुनिया भर में आज चौडी सडकों की बत्ता आते जे भारत में चौडी सडके हाइवेज एक्सप्रेस बे आज देश की नई पीडी देख रही है भारत में वाइस विक सर के अच्चे हाइवेज एक्सप्रेस दिखे इस दिशा में हमारा काम है पहले रेलवे इंफ्रासक्चर अंग्रेज उने जो देख करके गए उसी पर भी हम बैठे रहे उसी को हमने अच्छा मान लिया गाड़ी चलती थी आदनिय देख जी वो समय था आदनिय देख जी वो समय था जिस प्रकार से अंग्रेज जो छोड़ करके गए थे उसी भाव में जीते रहे और रेलवे की पहचान क्या बन गई थी रेलवे याने धक्का मुक्की रेलवे याने एक्सिरेंट रेलवे याने लेट लतीप यही याने एक्सिरेंट थी लेट लतीप में एक कहावद बनी गई थी रेलवे याने लेट लतीप एक समय था हर मेने एक्सिरेंट होने वाली गट्लाए बार बार आती थी एक समय था एक्सिरेंट एक किस्पत बन गई थी लेकिन अब अब ट्रेनों में ट्रेनों के अंदर वंदे भारत वंदे भारत के मांग हर MPT लिटा है मेरे हां वंदे भारत चालू करा है आज रेली रेस्टेशनों का काया कल्प हो रहा है आज एरपोर्ट का काया कल्प हो रहा है सतर साल में सतर एरपोर्ट नव साल में सतर एरपोर्ट देश में वोटर वेज भी बन रहा है आज वोटर वेज पर टांस्पोर्टरेशन हो रहा है आदनियत दक जी देश आधुनिक्ता की तरफ बड़े इसके लिए आधुनिक इंट्राशक्टर को बल देते हुए आदनियत दक जी मैंने जीवन में सारवजनिक जीवन में चार पांच दसक मुझे हो गए और मैं हिंदुस्तान के गाउं से गुजरा हुआ इंसान चार पांच दसक तक उसमें से एक लंबा कालखन परिवराजक के रुपे बिताया है हर स्थर के परिवारों से बैटने उटने का बात करने का आउसर मिला है और इसलिए भारत के हर भूबा को समाज के हर भावना से परिचित हो और मैं इसके अधार पर कह सकता हूँ और बड़े भिश्वास से कह सकता हूँ कि भारत का सामान निम्बान भी पोजिटिविटी से भरा हुआ है सकारत्पक्तन उसके स्वभाव का उसके संसकार का हिस्सा है भारतिय समाज नेगेटिविटी को सहन कर लेता है स्विकार नहीं करता है ये उसकी प्रकूती देखे भारतिय समुझाए का सभाव खुश बुजाज है सब्ने सील समाज है सब्कर्म के रास्ते पर चलने वाला समाज है सुजन कारिय से जुड़ा हुआ समाज है हम मैं आज कहना चाहूंगा जो लोग सपने लेकर के बैटे हैं कि कभी यहां बैटते थे फिर कभी मौका मिलेगा ऐसे लोग जरा प्रचाज़ बार सोचे अपने तौर तरीकों पर जरा पुनर विचार करें लोग तंत्र में आपको भी आत्मचेंतन करने की आवश्यक्ता है आधार आज डिजिटल लेंदेन का सबसे बड़ा महतवपुरांग बन गया आपने उसको भी निराधार करके रख दिया था आप उसके भी पीठे पढ़ गये थे उसको भी रोगने के लिए लेकिन आज हिंदुस्तान के अर्थववस्ता को और बास आमान ने मानुवी को जीवन सुगम बनाने में जीएस्टी जेक बहुत बड़ी भूमिकाद आजी वो जमाए एचेल को कितनी गालिया दी गई किस प्रकार से बड़े बड़े फॉरम का मिस्यूस किया गया आज एशिया का सबसे बड़ा हेलिकॉप्टर बनाने वाला हब बन चुका है जहां से तेजस हवाई जहां सेक्रोजिक संगेव बन रहे हैं भारत ये सेना के हजारों करोड रुपिय के ओर्डर आज हेल के पास है भारत के अंदर आज वाइबरेंट डिफेंज इंडिस्ट्री आगे आ रही है आज भारत डिफेंज एक्पोर्ट करने लगा है माने देख जी हिंदुस्तान के हर नौजवान को गर्व होता है निराशा में दूबे हुए लोगों से अपे च्छा नहीं है आज देख जी आप जानते हैं बनी बाती समझ सिद्ध कर रहा है जो कभी यहां बैठते थे वह भाँ जाने के बाद भी फैल हुए है और देख पास होता जा रहा है अर इसल्ए समय की मांग है कि आज देख निराशा में डूबे हुए लोग फ़ड़ा स्वस्थ बन रखके आप में चिंतन करे आदनिय अद्दिक जी यहां जम्मु कश्मीर की भी चर्चा हुई जम्मु कश्मीर की भी चर्चा हुई और जो अभी अभी जम्मु कश्मीर गुम कर गाए उमाने देखा होगा कितने आन बान शान के साथ आप जम्मु कश्मीर पे जा सकते गुम सकते फीर सकते में आदेनिय अदेजी पिछली सताब्वी के उत्रार्द में मैं भी जम्मो कश्मीर में यात्रा लेकर गया था अलाल चोग में तुनेंगा फ्यराने का संकल्प लेकर के चला था और तब आतंगवादियों ने पोस्टर लगाए थे आतंगवादियों ने पोस्टर लगाए थे उस हमाए और कहा था कि देखते हैं कि इसने अपनी मा का दूद पिया है जो लाल चोग में आके तिरिंगा फैराता है पोस्टर लगे थे और उस दिन 24 जनवरी थी मैंने जम्मू के अंदर बड़ी समा में कहा था हद्देख जी मैं पिछली सताब्दी की बात कर रहा हूँ और तम मैंने कहा था आतंगवादी कान खोल करके सुन ले उद दिन मैंने कहा था आतंगवादी कान खोल करके सुन ले 26 जनवरी को 26 जनवरी को ठीक 11 बजे मैं लाल चोग पहुँचूँगा बिना सिक्यूरिटी आऊँगा बुलेट प्रूप जैकेट के बिना आऊँगा और फैसला लाल चोग में होगा किस ने अपनी मां का दूद पिया बहुत सनय था मानिया देगी और जब सीने करके लाल चोग में तरंगा फैराया उसके बाद मैंने मिडिया के लोग पूछने रगे मैंने कहा था के आम तोर पर तो 15 अगस्त और 26 जिन्वरी को जब भारंग का तिरंगा लहराता है तो भारत के आयूद भारत के बारूद सलामी देते हैं आवाज करके देते हैं मैंने कहा आज जब मैं लाल चोग के अंदर तरंगा फैरा हूँ दुश्मन देश का बारूद भी सलामी कर रहा है खोलिया चला रहा था बंदू के बम फोड़ रहा था आज जो शांति आई है अज चैन से जा सकते हैं चैक्रों की तादाद में जा सकते हैं यह माहूर और परियाटन की दुनिया में कई दसकों के बाद सारे रेकॉर्ड जम्मू कश्मीर में तोड़े हैं आज जम्मू कश्मीर में लोग कंत्र का उत्सों मनाया जा रहा है आदनिय अद्दक जी आज जम्मू कश्मीर में हर गर्टिरंगा का सभल कारकम होते हैं मुझे खुशी हैं कुछ लोग हैं जो कभी कहते थे तिरंगे से शांती बिगड़ने का खत्रा लगता था कुछ लोग को ऐसा कहते हैं कि तिरंगे से जम्मू कश्मीर में शांती बिगड़ने का खत्रा लगता था वक्त देखिए वक्त का मया देखिए अब वो भी तिरंगा यात्रा में शरीक हो गए और अधनियत देख जी अख़बारों में एक ख़बर आई ती जिसकी तरफ ज्यान नहीं गया होगा आधनियत देखिए उसी समय अख़बारों में ख़बर आई ती कि जब क्योंकि लोग टी वी में चमकने की कोशिश में लगे थे लेकि उसी समय स्रीनगर के अंदर दसकों बाग फियेटर हाउस फूल चल रहे थे और अलगावबादी दूर दूर तक नजर नहीं आते थे अभी अभी देश ने देखा आधनियत देखिए अभी हमारे साथी आगरी हमारे मानिय सतर से नौर्थिस के लिए कह रहे थे मैं कहूंगा जरा एक बार नौर्थिस हो आईए आपके जमाने का नौर्थिस और आज के जमाने का नौर्थिस देखिए आधनियत चोड़े हाईवे हैं रेल की सुख्सविदा वाली सफर है आप आराम से हवाई यहाँ चे जा सकते हैं नौर्थिस के हर कोने में आज बड़ी और मैं गर्वा के साथ कहता हूँ आज आधी का 75 साल बना रहे हैं तब मैं गर्वा से कहता हूँ नौ साल में करीब करीब 457,500 जो हथियार की रास्ते पर चल पड़े थे ऐसे लोगों ने सरंडर किया और अलगाववादी प्रवति छोड़ करके मुख्य धारा में आने का काम किया है आधनियत देगी आज त्रिपुरा में लाखों परिवारों को पक्का घर मिला है उसकी खुशी मैं मुझे सरी होने का हुदा थे जब मैंने त्रिपुरा में हीरा योजना की बात कही थी तब मैंने कहा था हाईवे आईवे रेलवे और एरवे हीरा ये हीरा का आज सभलता पुर्वक त्रिपुरा की धर्ती पर मजबुती ने ज़रा रही है त्रिपुरा तेज गती से आज भारती विकास यात्रा का भाग बना है आदरिय अद्यक जी मैं जानता हूं सच सुनने के लिए भी बहुत सामर्थ लगता है आदरिय अद्यक जी जूठे गंदे आरोपों को सुनने के लिए भी बहुत बड़ा धैरिय लगता है और मैं इन सब का अभिनंदन करता हूं जिनोंने धैरिय के साथ गंदी से नदी बाते सुनने का ताकत दिखाई है यह अभिनंदन के अधिकारी है लेकिन जो सत्थ सुनने का सामर पर ने रखते हैं वो कितनी निराशा की गर्तबे डूप चुके होगे इसका देश अज सबूत देख रहा है मानिय अध्यग जी राज नीतीक मानिय अध्यग जी राज नीतिक बद्वेद हो सकते हैं, विचार धारों में बद्वेद हो सकते हैं, लेकिन ये देश अजरा हमर है, आज हम चल पड़े 2047 आज़ादी के 100 साल मनाएंगे, एक विक्षित भारत बना के रहेंगे, एक सपन ले करके चले, एक संजल पर ले करके चले, पुरे सामरते के गांदी के नाम पर रोश्टी किरिकना जाएं, उनको मैं कहना चाहता हूँ, एक बार गांदी को पढ़ ले, एक बार महत्मा गांदी को पढ़े, महत्मा गांदी ने कहा था, अगर आप अपने कर्पभियां को पांगन करोगे, तो दूसरे के दिकारदी के रक्षाउत में आज कलते दोर अजुकार के बिच में भी लड़ाई देख रहे हैं, ऐसी ऐसी नासम भी, शायद देश ने पहली बार देखी होगी, और इसलिए मानियत जगी, मैं फिर एक बार, आज़र राश्पती जी को अभिनंदन करता हूँ, राश्पती जी का धन्यवाद करता हूँ और बेस आज यहाँ से एक नए उमंग, नए विश्वाद, नए संकल्प के साथ चल पुड़ाएं, बहुत बहुत धन्यवाद